नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं अजय ब्रह्मात्मज। आज हमारे साथ ललित तिवारी जी हैं और ललित तिवारी जी से हम उनके जीवन के बारे में, फिल्मों के सफ़र के बारे में बहुत सारी बातें करेंगे और जानना चाहेंगे कि इस सफ़र का हासिल क्या रहा उनके लिए, क्योंकि एक लंबा अंतराल हुआ उनको काम करते हुए, फिल्मों में, टीवी शोज़ पे, प्ले में, थिएटर में, सब जगह काम किया उन्होंने और अब लगभग उस स्थिति में पहुंच चुके हैं जहां पे सारे अनुभव बटोर कर वे और भी आगे के सफ़र जारी रखना चाहते हैं।
थिएटर में, हाँ। करेक्ट करेक्ट,
तो हम शुरुआत करते हैं आरंभ से ही।
बिल्कुल।
थोड़ा सा अपनी पृष्ठभूमि के बारे में बताइए, कहाँ से शुरुआत होती है आपकी?
नमस्कार देखने वालों को, सुनने वालों को ललित मोहन तिवारी का नमस्कार। बात मैं शुरू करता हूँ। आजकल मैं एक इस सब्जेक्ट पे वर्क कर रहा हूँ कि यार मैं जब अब ये नैनीताल से शुरू हुआ कि जब मैं किसी बच्चे को देखता हूँ तो मैं देखता हूँ कि यार एक मोमेंट आज से भूतकाल में बिल्कुल इसी टाइम पर, इसी दिन, घंटा मिनट सेकंड के हिसाब से जैसे ये बच्चा कुछ कर रहा है सड़क पर चलते हुए या माँ की गोद में, ऐसे ही मैं भी होऊंगा। अब तब मैं ये समझ नहीं पाता कि यार ललित तिवारी सत्तर साल का ऐसे कैसे हो सकता है, वो तो आइसक्रीम खा रहा है, गोलगप्पे खा रहा है, रो रहा है, अपनी माँ की गोद में सो रहा है। कमाल की बात है। और ललित तिवारी एक्टर भी बन जाता है, बुढ़ा भी हो जाता है, इतनी लंबी दाढ़ी भी हो जाती है। खैर अभी सब्जेक्ट ख़त्म, आप ट्राई कीजिएगा, आपकी ज़िंदगी में बहुत मज़ा आएगा आपको, आपको लगेगा कि मैं वही हूँ, बिल्कुल ऐसा ही था मैं एक टाइम में, आपको बहुत मज़ा आएगा। तो आजकल ये मेरी प्रैक्टिस चल रही है। अब मैं शुरू करता हूँ। मैं भी पैदा हो गया ऐसे ही, मैं एक पान वाले के घर में पैदा हुआ। मेरे पिताजी पान बेचते थे। मैं तो करीब करीब छः सात साल से मैंने दुकान वुकान में बैठना शुरू कर दिया था अपने। तो या तो पिताजी पान बेचते थे या उनके कोई यार दोस्त, कोई नौकर इस तरह से पान बेचता था, तो मेरे को गोद में बैठा लेता था। मैं वो पान वान लपेट के देता था, तो मैं उस आद-, मेरे हाथ में दे देता, मैं उस आदमी के हाथ में दे देता था और पैसे ले लेता था, वापस वही करते थे, मुझे पता नहीं था। वो ज़माना था ये चेंज का, एक आना दो आना, ये इस तरह का होता था, रुपये वाला सिस्टम नहीं चला था। तो फिर मैंने धीरे धीरे वो रुपये का चेंज होते हुए देखा तो उसमें छियानबे पैसे का एक रुपया होता था पुराने पैसे से, और नए से एक रुपये का सौ पैसे होते थे। तो छियानबे पैसे, वो चार पैसे के लिए लड़ाई होती रहती थी, बहुत लड़ाई हो जाती थी, और अल्टीमेटली वापस करने पड़ते थे। <laughs> चार आने, चार पैसे। तो इस तरह से करते करते फिर मैं बड़ा हुआ थोड़ा सा, मैंने पान बेचना सीखा, मेरे पिताजी की तबीयत ख़राब होने लगी, फिर मैंने दुकान में चोरी बहुत की अपनी। मैं चोरी करते करते मैंने दुकान बिल्कुल कंगाल कर दी, कुछ भी नहीं होता था हमारी दुकान में, न बिक्री होती थी, घर चलाना बहुत मुश्किल हो गया। और उसी दौरान मेरा जनेऊ भी हो गया।
लेकिन चोरी करने की वजह क्या थी?
चोरी करने की वही वजह कि मिठाई खाने को मिले, पैसे नहीं मिलते, बस टिकिया खा ली, समोसे खा लिए, ये खा ली, इसके लिए पैसे चोरी होने वाले हुए। तो बट वो पैसे बहुत चोरी हो जाने वाले हुए। करते करते उस टाइम में दो रुपये, चार रुपये, एक रुपया, आठ आने भी बहुत होने वाले हुए। तो भाई साहब ये करते करते अब समझ में आने लग गई जब घर की हालत ख़राब हुई, तो मैंने उसके लिए धीरे धीरे कुछ चीज़ों का जुगाड़ करना शुरू कर दिया। लाइक मैंने एक बार क्या कहते हैं, एक लाइब्रेरी बनानी शुरू कर दी, वो चार चार आने में लोग देते थे। तो मैंने कहा चलो यार ये भी करके देखते हैं। आप साहब पता नहीं मेरे को समझ में ही नहीं आता, मेरी बुद्धि ऐसी कैसी थी। मैंने हिंद पॉकेट बुक्स से बहुत सारी किताबें मंगा ली।
अच्छा, उनकी जो घरेलू पुस्तक योजना होती।
हाँ, वो घरेलू पुस्तक योजना में मैंने वो किताबें मंगा ली। अब सबसे पहले मैंने ही पढ़ डाली। मैंने भाई साहब बताइए, तेरह चौदह साल की उम्र में ताराशंकर बंद्योपाध्याय, ये देवदास वाले अपने हैं, ये हो गए पथेर पंचाली, सब पढ़ डाली जी तेरह चौदह साल की उम्र में। और मेरे को समझ में नहीं आया, जबकि जासूसी जम, मतलब जासूसी किताबें पढ़ने का ज़माना हुआ करता था। वो मेरा एक दोस्त हुआ था, नौकरी करता था, उसके हर वक्त जेब में रहती थी, उसने मेरे को जासूसी किताबें पढ़ना सिखा दिया, पर मैंने खरीदी नहीं भाई साहब, वो खरीदी हिंद पॉकेट बॉक्स की घरेलू योजना, वो भी करते करते खैर वो ख़त्म हो गई। फिर मेरे क्या हुआ, ज़रा सा मैं पढ़ा हुआ तो मेरे को ज़रा थोड़ा सा वो समझ में आई, तो पहली बार मैं अपने घर से निकला। मैं समझो पंद्रह सोलह साल बा-, बावन में पैदा हुआ, तो आप समझे ये अड़सठ सन की बात होगी, सड़सठ अड़सठ सन की, उनहत्तर सन की, इस तरह की बात होगी।
तो कोई मंजिल तय थी, कोई उद्देश्य था?
नो, कोई उद्देश्य यही घर चलना है, असली चीज़ है घर चलना है। पिताजी की तबीयत खराब, पिताजी को हो गई टीबी, तो वो ज़्यादा काम नहीं कर सकते थे, और भगत ऐसे थे कि वो ब-, ठंडे पानी से नहाने के लिए चले जाते थे बाहर, ऐसे मतलब, तो तबीयत उनकी इस तरह से ख़राब ही रहती थी। दूसरी हर्निया की प्रॉब्लम थी जो करीब करीब रोज़ होने लग गई थी उनको, तो उसमें उनको बड़ी मुश्किल होती थी। तो करीब करीब मुझे बस स्कूल से आया तो दुकान में बैठना देखना, तो अब दुकान बिल्कुल चलती नहीं थी, कुछ ऐसा माल ही नहीं था।
तो मेरे दिमाग में आई लखनऊ जाके सामान लाना चाहिए। तो पहले बार मैंने क्रुसेड बनाया। मेरी मदर ने बिल्कुल वैसे ही किया जैसे वो नहीं है वो। बेटा झूठ कभी मत बोलना कह के नहीं बोलता वो अरेबियन उसमें। तो मतलब एक नई बनियान खरीदती थी मेरे लिए, फिर वो नीचे एक बना के एक जेब बनाती थी, फिर उसमें पाँच हज़ार रुपये डालती थी। पाँच हज़ार रुपये आप सोचो 1968 में पाँच हज़ार रुपये की क्या वैल्यू होगी? और पंद्रह साल का लड़का लखनऊ जा रहा है। तब जेबें कटना और ये करना बड़ी मामूली सी बात हुआ करती थी। सोचो आप ज़रा सा। तो भाई साहब पाँच हज़ार रुपये, कभी चवन्नी नहीं गिरी भाई साहब मेरी, चवन्नी कभी नुकसान नहीं हुआ। अब वहाँ जाके सबसे पहले वो पान दरीबा गए, पाँच हज़ार रुपये उसके हाथ में रखे, सामान की लिस्ट पूरी थमाई उसमें, उसके बाद सीधे अमानी, अमीनाबाद। अमीनाबाद में पान के मीठा ये वो तम्बाकू वमाकू ये खरीदा, ठप से करके फिर उसके बाद ठप से एक पिक्चर हॉल में तुलसी में एक पिक्चर देखी गई।
पिक्चर भी देख।
बैल और पिक्चर देखने का शौकीन मैंने कहा ना कि भापा आराम से पिक्चर देखी फिर बढ़िया से। फिर फ़र्स्ट क्लास शाम को आगे फिर अमीनाबाद। अमीनाबाद वहाँ फ़र्स्ट क्लास वो चढ़ के वो ऊपर ऊपर में उनकी दुकानें होती थी, ऊपर बैठाते थे वो, तो वहाँ पर एक आइसक्रीम खाई या कुल्फी खाई। तो उसके बाद फिर गए पान दरीबा को, सामान वामान समेटा, रात की ट्रेन पकड़ी, दूसरे दिन सवेरे नैनीताल।
उस समय की कुछ फ़िल्मों की भी याद है आपको?
फ़िल्मों की सारे ले लो, किंग कॉन्ग, टार्जन, तब दारा सिंह उस टाइम में हमारा कमाल का हीरो होता था। और ये ये कहते हैं जौहर महमूद इन गोवा, और इवन then बहुत रोता था मैं फ़िल्म देख के, खानदान वानदान ये वो, मतलब कितनी फ़िल्मों के नाम लूँ, मेहरबान मेहरबान, अब कितने शायद उससे थोड़ी बात की हो, बट उसी टाइम की बहुत सारी फ़िल्में इस तरह की थी।
मुझे लगता है कि कीड़ा उसी समय कीड़ा आपको और अब पता नहीं चला।
वहीं हंड्रेड परसेंट मेरा बुआ का लड़का था, उसको देवानंद कहते थे लोग। तो अभी आगे कहानी उसकी आई का उसका नाम था विशाल। तो हम दोनों बिल्कुल लंगोटिया यार, बाकी अदरवाइज़ हमारे घर में लड़ाई, वही दोनों हम दोस्त। वो भी मतलब हम साथ साथ में ही पढ़ते थे करीब, वो इंटर में पढ़ता था, मैं हाई स्कूल में ऐसा करके। उससे मेरी कमाल की दोस्ती। अब वो भी मेरी तरह अतरंगी। अब जब ये काम मेरा शुरू हुआ तो फिर उसके साथ साथ ये काम शुरू हुआ, खाली टाइम में जब कुछ नहीं करना है, उसने बाद अंडे का वो लगा दिया सर्दियों में। तो अंगीठी में अंडे उबाल के बैठे हुए हैं वहाँ तालाब के किनारे, ये नाव स्टैंड पे, तो अंडे बेचे जा रहे हैं। मूड किया तो एक अंडा उबाल के खा भी लिया। तो इस तरह से ये चलता था। फिर गर्मियों में कोका कोला उन दोनों नहीं नया नया चला था, तो बस हो गया एक घड़े में तालाब का पानी भरा, ठंडा होता था बिल्कुल वो, उसमें डाल दिया कोका कोला, तो कोका कोला बिक रही है। फिर जितने पैसे कमाए शाम को दोनों ने पिक्चर देखी। फिर इस तरह फिर मैंने घर को चलाने के लिए भुट्टे बेचना शुरू किया वहाँ पर नाव स्टैंड पे। वो जगह खाली हो जाती थी, उसमें वहीं लगाया वो अंगीठी और वहीं बैठे एक बोरा बिछा लिया, वो रख दिया भुट्टे। आप विश्वास कर सकते हैं, आप विश्वास कर सकते हैं, मैं उन दिनों तीन चार घंटे में, तीन बजे से लेकर सात आठ बजे तक मैं तीस रुपये कमा देता था। तीस रुपये उस टाइम के तीस रुपये आज के मेरे ख्याल से वो एक हज़ार से भी ज़्यादा होंगे। ऐसे सच बता रहा हूँ, नहीं भी होंगे तो तीन सौ तो समझ ही लो बिल्कुल।
नहीं, तीन सौ तो मतलब
तीन सौ तो, तो मतलब ही नहीं होता कुछ। मतलब आप समझो आपने साठ सत्तर रुपए कमा लिए तो महीने भर का खर्चा निकल जाता था। अब अब ये जॉब की बात बता रहा हूँ, खाली यहाँ पर कट कट करके मैं जॉब बताता जाऊँगा। फिर जब मैं हाई स्कूल का मैंने एग्ज़ाम दिया तो हमारे बगल में एक सनवाल साहब रहते थे जो चेयरमैन थे नैनीताल के। तो हमारी घर की स्थिति जानते थे, मेरे पिताजी ने उनसे कहा तो उन्होंने सत्तर रुपये महीने की मुझे रोड इंस्पेक्टरी दे दी गर्मियों में। तो सत्तर रुपये महीने मेरे को मिलते थे और मैं उसी में से अपना सब कुछ पैसे पचास साठ रुपये मदर को दिए और उसके बाद दस बारह रुपये मैं अपने लिए रख लेता था। तो वो दो तीन चार महीने चलती थी। फिर करते करते हुआ ये कि रोड इंस्पेक्टर में कुछ नहीं, जो अगर जिन्होंने वो पर्ची नहीं काटी है, चुंगी नहीं दी है या वो गलत ले जा रहे हैं तो उनको रोकना, और अगर बाई चांस नहीं हो तो उनको फाइन करना, फिर कुछ गड़बड़ हो तो।
फिर उसमें करना क्या पड़ता था? रोड
बट ऐसा कुछ होता नहीं था, बैठा ही रहता था मैं एक जगह पे, बस हो गया जैसे समझो। सत्तर रुपये महीने के लाइन लगा के पैसे लेने पड़ते थे सबके साथ तनख्वाह में, पूरा म्यूनसिपल बोर्ड में लाइन लगती थी, तो वो इकहत्तर रुपये कुछ पैसे मिलते थे उसमें। फिर उसके बाद आ, क्या हुआ कि ऐसे ही कुछ हुआ, कहते हैं, तो उन्होंने फिर मेरे को बिजली और पानी के मीटर ठीक करने के लिए लगा दिया दो थोड़े दिनों के लिए। वहाँ मेरी दोस्ती हो गई, जो कहते हैं जो इंचार्ज थे हमारे वो करने के लिए, तो कहते हैं वो अपना चलाते थे एक म्यूजिक वाला। तो हमारे वहाँ के एक प्रसिद्ध जिनको देवीराम मास्टर साहब, मैं उनको श्रद्धांजलि भी देना चाहूँगा, अभी तो उनकी डेथ हो गई है, तो वहाँ पर सितार सिखाते थे। तो शाम को उठा ले जाता, ललिता क्या कर रहा तू, चल चल। मैं तो, तो वहीं आके बैठ जाता था मैं। शाम जैसे छुट्टी हुई तो पाँच बजे, तो सर्दियों के दिन ठहरे, वहाँ पर जरा सा गर्म सगड़ी वगड़ी जली हुई और पुराने घर तो, तो बिल्कुल मज़ा आता था। तो मैंने वहाँ सितार सीखना शुरू कर दिया। सितार सीखना शुरू किया तो बड़ी अजब सी बात हो गई। सीखना शुरू किया तो रोज शुरू हो गया जी, बड़े शुरू इतना हो गया, आप विश्वास करोगे उस टाइम में मैं, मेरे को देवीराम मासाम ने लखनऊ भेजा अपने एक दोस्त के वहाँ, उसके वहाँ रहा। उसने मेरे को मेरे ख्याल से पंद्रह सौ का था यार, डेढ़ सौ तो नहीं क्या, डेढ़ सौ को तो मिलता होगा सितार, नहीं मिलता होगा यार, अच्छा खासा था है।
मिलता होगा डेढ़ सौ।
और यार मुझे पंद्रह सौ लग रहा, पता नहीं क्यों बता, ऐसा ही कुछ था। भाई साहब ने इतना बढ़िया उस आदमी ने सितार ला के मेरे को दिया, फिर उससे सीखना शुरू किया। और उसी दौरान मेरे पिताजी की डेथ हो गई। ये इक्कीस साल की बात है, तब इक्कीसवां साल था मेरे को।
और उसी दौरान मेरे पिताजी की डेथ हो गई। ये इक्कीस साल की बात है, तब इक्कीसवां साल था मेरे को, और तब तक मेरी नौकरी राशनिंग ऑफिस में लग चुकी थी।
और पढ़ाई का काम?
पढ़ाई भी चल रही साथ में साइमल्टेनियसली, साइमल्टेनियसली। हाई स्कूल में एक बार फेल हुआ, इंटर में तो मैं, अब इंटर में पास होने का भी अलग किस्सा है। इंटर में पास होने का किस्सा ये है कि मैं सप्लीमेंट्री में भी फेल हो गया इंटरमीडिएट में, बट मेरा सब्जेक्ट था साइंस एंड मैथ्स, वो नहीं छोड़ा मैंने। अब हुआ क्या कि महात्मा गांधी की डेथ को हुए सौ साल। अब कब हुए जरा बताइए आप पहले, खाली लोगों को बोल रहे हैं कुछ नई बात, उन्नीस सौ उनहत्तर की बात है।
नाइनटीन सिक्सटी नाइन उन्नीस सौ उनहत्तर में।
तो उसमें भाई साहब कमाल की बात ये हुई कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये अनाउंस किया कि जेल में से जितने सारे कैदी है ना, उनकी एक आध दो साल की वो छुट्टी कर दी है, तो उनको छुट्टी दे दी जाएगी। और जिसकी सप्लीमेंट्री आई थी, जो फेल हुआ था, वो फिर से सप्लीमेंट्री दे, नहीं पास नहीं जी, सप्लीमेंट्री दे सकता है।
ओ
अच्छा, मेरे साथ ट्रेजेडी थी मेरी जिंदगी की, शायद मैं इसलिए भी एक्टर बना, नहीं तो मैं एक्टर नहीं बनता। हर बार अंग्रेजियां फेल, सौ में से बारह, सौ में से तेरह, बाकी भाई साहब साइंस में बावन, पचपन, मैथ्स में अट्ठावन, हिंदी में पचास, सेकंड डिवीजन मार्क, इंग्लिश में तेरह नंबर, बारह नंबर। हाई स्कूल में भी वैसे ही फेल हुआ, इंटर में भी वैसे ही फेल हुआ, सप्लीमेंट्री में भी वैसे ही फेल हुआ। फिर बाबू ने, मेरे पिताजी ने एक टीचर रखा अंग्रेजी का, और भाई साहब उसने पता नहीं क्या मंत्र फूका, कैसे पढ़ाया, तो उस बार मेरे सौ में से बयालीस आए, मैं पास हो गया। महात्मा गांधी की वजह से। महात्मा गांधी को नमस्कार है इसके लिए। ये भी बहुत कम होता है साहब, इतने बड़े महात्मा, उन्होंने मेरा भला कर दिया।
तो कहाँ कहाँ भला किया
अरे मेरा अब तो सोचो भला हो गया मेरा, इंटर पास हो गया तो मेरी नौकरी लग गई यहाँ, और चार पांच जगह मैंने इंटरव्यू दिया था, तो वहाँ मेरा सिलेक्शन हो गया। उसके दो महीने बाद पिताजी मर गए, मई में, यही डीएस ऑफिस, राशनिंग ऑफिस में।
कौन सी कौन सी नौकरी लगी?
अब देखिए इतने सारे काम मैंने, अभी मैं उसकी बात नहीं बता रहा हूँ, बीच में बीच में जो लखनऊ जाता था तो मैं वहाँ से पत्ते लाता था, जिसमें नहीं होता वो दस पैसे का करो तो अठन्नी निकल जाएगी अगर, तो मैंने रात में इतनी बेईमानी करता, विश्वास करोगे कि उनको खोल के फिर मैं जीरो डाल देता था उनमें, और कई लोगों ने मेरे को लात तक मारी है, साले तेरे पत्ते में जीरो ही जीरो आता, ले तेरी माँ की, मतलब गाली वाली भी मैंने सुनी है।
ओके।
तो वो काम भी मैंने किया, उससे भी मैंने बहुत पैसे कमाए।
अच्छा वो एक पोस्टर की तरह आता था उसमें चिपके रहते
वो ही वो जो चिपके रहते ना, दस दस पैसे वाला वो उसमें आठ आना एक रुपया निकल जाता था, इस तरह का हिसाब किताब होता।
दस पैसे दो हाँ।
तो उससे भी मैंने बहुत खेला।
वो मैंने भी खेला हुआ है।
बहुत बचपन में तो खूब खेलते थे, बल्कि घर में मार भी पड़ती थी, मालूम खाने के लिए पाँच पैसे दिए तो मालूम पड़ा उसी में ख़त्म कराए, वो जीरो आ गया, उन्होंने चलो हाथ पोछा निकल गए, उन्होंने यार खाली पैसे भी चले गए हमारे। तो इस तरह का हिसाब किताब होता था। इस तरह से मैंने देख इतने सारे काम और अभी तो कुछ याद नहीं आ रहा मतलब और मैं कितनी मेरे में हल्द्वानी से पान लाना शुरू कर दिया मैंने, पान बेचना तो दुकान अच्छी खासी चलने लग गई, मतलब थोक की तरह भी चलने।
कुछ नहीं। हम्म। दुकान का नाम याद है आपको?
नहीं, नाम वाम कुछ नहीं था, लेकिन हमारी दुकान सबसे पहली दुकान थी।
अच्छा तब तिवारी जी की दुकान।
जितने नैनीताल के जितने पान बेचने वाले थे ना, उन सबने हमारी दुकान में नौकरी की थी।
ओ
लेकिन ये काम था हमारे ताऊ जी का, जिनका नाम था बद्रीदत्त तिवारी।
ओके।
वो बिजनेस के ऐसे माहिर थे ना, नैनीताल में हमारी सबसे बड़ी दुकान थी। अंग्रेज़ों के ज़माने में अंग्रेज़ आते थे हमारे वहाँ से तंबाकू खरीदने, ये ये सिगार खरीदने, ये खरीदने, वो खरीदने, इतनी बड़ी दुकान।
तंबाकू आप लोग खुद बनाते थे या ब्रांडेड?
ना नो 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 नो, सब नहीं नहीं, सब ब्रांडेड, सब ब्रांडेड। और हमारे वहाँ एक काली सुपारी होती है, उसको खाने का वहाँ हमारा बड़ा शौक था, तो उसकी बोरी हमारी वेस्ट बंगाल से आती थी।
हम्म। ओ
हाँ, पान हमारा कानपुर से आता था, इस तरह का। मैं कानपुर भी पहुंचा एक बार पान लेने के लिए, वो जो मेरा आरती था वो तो पागल हो गया मेरे को देख के। हाँ, पंद्रह साल का लड़का कानपुर पहुंच गया, कहे तेरे बाप को जिंदगी भर कहते रह गया मैं, तुम आओ आओ, तू कैसे आ गया यार। उन्होंने मेरे को बच्चे की तरह गोद में उठा लिया जी, इतनी आतिर खातिर मेरी करी उन्होंने, और भाई साहब पूरी कचौड़ी ये करके, और बिल्कुल दूसरे दिन मेरे को बिल्कुल दरीबे में ले गए, पान वान दिला, एक पैसे का फायदा नहीं लिया उन्होंने। नहीं नहीं बेटा, मैं तेरे से तू तो मैं तो तेरे को प्रणाम करने को बोला, तू आ कैसे गया यार, तू मुझे समझ में नहीं आ रही, तू नैनीताल का लड़का जिसको बस में बैठने नहीं आता, तो ट्रेन में आ कैसे गया। और गर्मियों के दिन सोचो, नैनीताल का लड़का गर्मियों के दिन वहां पहुंचा हुआ है। तो ये करते करते वैसा ऐसा करते करते अब मेरा धीरे धीरे जब फादर की डेथ हो गई, एक साल बीत गया, तो थोड़ा मेरा एक पहचान का था ज्वेलर, वो करता था ड्रामा, उनका नाम भी मैं लेना चाहूँगा, अभी जिंदा है, हाँ नैनीताल, सुरेश गुर्रानी।
ओके। वहीं नैनीताल में।
और एक ऑल इंडिया ड्रामा कंपटीशन हमारे वहाँ होता था, जो एक हमारे वहाँ क्लब है शारदा संघ, वो लोग करते थे इसको ऑर्गेनाइज।
हम्म।
तो मेरी मदर कभी कभी पुराने जेवर वो करवाने जाती थी, तुड़वा के कुछ बना लिए करे, पैसे तो होते नहीं थे, ऐसे ही करती थी वो। तो मैंने उससे कहा, मैंने कहा यार ईजा वो करता है, तुम कहते हैं मेरे से, उससे कहोगी तो वो मेरे को कर लेगा। और कह रही एक दिन बोल के लगे अपने साथ, ने सुरेश हो ये लौट तो मेरा कहूँ ना ड्रामा करने के, ड्रामा करता हूँ कह के। कहा अरे बिल्कुल सही बात छू, बल्कि अभी तो शुरू होने वाला है ऑटम फेस्टिवल, कि तो आ जाना।
हम्म हम्म।
हो गया जी मेरा काम शुरू हो गया वहाँ। बस प्ले वो अब हमने सबसे पहला प्ले किया था सीमा रेखा विष्णु प्रभाकर का, जो रेडियो बेसिकली वहां पर उस टाइम रेडियो नाटक कोई नाटक कर देते थे वो, क्योंकि और तो किताबें मिलती नहीं थी ना, वो रेडियो नाटक उनकी होती थी, उनके बाद कुछ करने वाले होते थे वहां पर, तो रेडियो नाटक विष्णु प्रभाकर का सीमा रेखा था वो, तो सबसे पहला प्ले मेरा था वहाँ जो मैंने किया।
तो किस तरह के प्ले है? हिस्टोरिकल मुकाबला डाकू? अरे। हम्म हम्म।
बाकी रामलीला आमला में करता।
प्ले का साल याद है आपको?
अब ये समझो आप
ये सिक्सटी नाइन के बाद कब की बात है?
Sixty nine, seventy seventy two में मेरी नौकरी लगी। आप सेवेंटी सेवेंटी वन समझ लो, सेवेंटी सेवेंटी वन की बात है, सत्तर इकहत्तर की। उसके बाद क्या हुआ कि अब ये धीरे धीरे उसकी रफ्तार बढ़ी। हमने एक कहते हैं और पुराने लोग थे, मेरे से ही पुराने लोग थे, हमने हमने एक ग्रुप बना लिया, ग्रुप बना लिया। ऐसे धीरे धीरे हम ड्रामा रोज रेगुलर करने लगे। ये एक टिपिकल बात है जो नैनीताल जैसी जगह में पॉसिबल नहीं है। करने लगे तो एक बार हुआ क्या, वहां के डिग्री कॉलेज की को पचासवीं जयंती थी, तो उन्होंने एक ऑफर दे दिया कि आप एक प्ले करो डिग्री कॉलेज के लिए, कॉलेज के लिए एक प्ले करो, और उसके लिए पच्चीस हजार रुपए का उन्होंने बजट तय किया।
उनके लिए कॉलेज के लिए। क्या बात है।
तो उसके लिए हमारे वहां, अब हमारे उन दिनों इस ग्रुप में हमारे सॉन्ग एंड ड्रामा डिवीजन वाले भी हुआ करते थे कुछ लोग जो थिएटर के ऐसे शौकीन थे।
हम्म।
तो उन्होंने कहा यार लेनिन पंत है, हमने deputy director song and drama division Delhi, उनको बुलाते हैं, हमने पहाड़ के ही हुए वो आ गए जी वो। अब वो रिहर्सल कोई बिल्कुल थोड़े थोड़े में बताऊंगा, रिहर्सल शुरू हो गई तो बीच बीच में वो N S D, N S D, N S D की बात करने लगे। तो मैं ऐसे ही सोचता, मैं कि N S D, N S D क्या बात करते हैं यार, कुछ लोगों से पूछा भी उन्होंने यार ड्रामा वामा की कोई जगह है ऐसी, और फिर मेरे से भी कहने लगे यार ललित तू तो बहुत खूबसूरत दिखता है, तू नहीं क्यों क्यों नहीं ट्राई करता वहाँ के लिए। अब मैंने ट्राई करता है, मैंने कहा है कौन सी जगह है, कैसे पता चले।
हम्म।
खैर किसी तरह मेरे को पता चला तो मेरी एक पहचान निकल गई। वो सॉन्ग एंड ड्रामा डिवीजन में एक राजेंद्र चौधरी और तारा चौधरी काम करते थे। उनका एक रिश्तेदार हुआ करता था प्रेम मटियानी, जो बाद में जाके सॉन्ग एंड ड्रामा डिवीजन का डायरेक्टर भी बना।
ओके।
तो उनका हमारा रिश्तेदार है, वो ड्रामा स्कूल पास किया है उसने, ललित उससे हम तेरी बात चलाते हैं। अब कट्टू ये हुआ कि एक दिन कहते हैं एक सॉन्ग एंड ड्रामा डिवीजन में डांस डायरेक्टर थे जिन्होंने उदय शंकर का ग्रुप ज्वाइन किया था, उस टाइम में सीखते थे, जब अल्मोड़े में उन्होंने ग्रुप बनाया तो उस टाइम के वो थे सती साहब।
हम्म हम्म।
अब मेरी माँ और उनकी वाइफ की दोस्त थी, वो हमारे घर में कभी नहीं आते थे। वो सर्दी के दिनों में आठ साढ़े आठ बजे घर पहुंचा रहे, ललित क्या कर रहा तू? मैंने कहा कुछ नहीं, बस सोने की तैयारी, खाना वाना खा लिया था। अरे यार वो प्रेम मटियानी आया यहाँ इंडिया होटल में टिका हुआ है, तुझे मिलना है तो मिल ले, सवेरे जा रहा हूँ। अरे भाई साहब मैंने तो आओ देखा ना था, आओ फिर कपड़े पहने और ये करे सीधे इंडिया होटल। और उसने भी बहुत पॉजिटिवली मेरे को लिया, इतने बढ़िया से कि उसने मेरे को वो कर दिया। लेकिन उसने एक बात मेरे को बता दी, उन्होंने देख बेटा एक बात तो समझ ले, तू फैसिनेशन में मैं जानता हूँ तो फिल्मों के फैसिनेशन में यहाँ आ रहा है कि मैं ये बन जाऊँगा वो बन जाऊँगा, इल्ले पो कुछ नहीं बनेगा, ये मत सोचना तू, कुछ नहीं होता ड्रामा स्कूल करके। कितने लोग हैं जो ये है, मैं भी क्या कर रहा हूँ, मैं भी ये देख ले, मैं निकल गया, मैं एनर्जी लेबोरेटरी में हूँ। और जब इंटरव्यू देगा तो ये कभी मत कहना मैं फिल्मों में जाऊंगा, तेरा इंटरव्यू बढ़िया भी होगा तो तेरे को फेल कर देंगे वो, है। तो हो गई बात जी। उसने कहा बस जैसे ही फॉर्म निकलेगा तो भरना, और जैसे तेरा कॉल लेटर आएगा तो सीधे हफ्ते भर पहले मेरे पास पहुंच जाना।
दिल्ली।
हाँ, और कट टू भाई साहब, खैर वो फॉर्म वॉर्म भरा गया।
लेटर आ गया बिल्कुल, मैं बस हो गया, जैसे ही लेटर आया रात दूसरे दिन मैं सवेरे दिल्ली पहुँच गया। और उसने और के के रैना, इसमें मैं के के रैना का जिक्र करना चाहूँगा क्योंकि बेसिकली वो प्रेम मटियानी से ज़्यादा बेटर एक्टर था। तो ये रगड़ाई करी उन्होंने दिन भर मेरी, जो होते ना वो याद करके बोलना और कविताओं को बोलना, ये करना, सब उन्होंने परफेक्ट कर दिया और पौवा भी लगा दिया। <laughs> तो मेरा सिलेक्शन हो गया जी, और एनएसडी की स्कॉलरशिप में हो गया।
अरे वाह।
हाँ, और जब वो, वो पूछने लगे उनसे जिन्होंने जिसके साथ पौवा लगा, उन्होंने नहीं यार वो तो बहुत ही बढ़िया किया उस लड़के ने, कहीं कुछ ज़रूरत ही नहीं पड़ी कहने की किसी से, वो तो उसका इंटरव्यू इतना बढ़िया और सभी बहुत खुश हो गए। वो वल्ले वल्ले कट्टू। और फिर आखिरी मोमेंट है मेरी मदर ने मेरे से कहा कि घर में कोई नहीं, बाप कोई नहीं, सबसे बड़ा मैं घर में। तो मेरा एक छोटा भाई था दिनेश, अब वो डिसेबल्ड है, बिस्तर में ही रहता है, अब करने वाला कोई नहीं। जो मेरे से बाद वाला भाई था वो बिल्कुल ऐसे ही बेकार का था, वो दुकानदारी थोड़ा बहुत करता था, नाइन्थ में पढ़ रहा था वो, बहुत फिल्मी सीन था बिल्कुल, दीवार समझ लो, त्रिशूल समझ लो, कुछ भी समझ लो आप बिल्कुल। तो मैंने उसके सामने ये बात रखी, मैंने कहा दिनेश मैं तो अब ड्रामा स्कूल जा रहा हूँ, तो दुकान करेगा? तो उसने बिल्कुल वैसे ही कहा जैसे हीरो कहते हैं, कहें देख एक बात सुन ले, अगर मैं दुकान में बैठा तो मैं पढ़ाई नहीं करूँगा। एक बार तो मैं भी हिल गया, मैंने कहा यार इतना छोटा है यार, अभी ये बारह तेरह साल का पढ़ रहा है, मैं तो पढ़ भी चुका, नौकरी कर रहा हूँ, क्या करूँ। बट वो पागलपन ऐसा था कि मैंने कहा नहीं यार, मैं चल कर तू, कोई बात नहीं। और मदर ने भी फिर अल्टीमेटली मान लिया, उन्होंने कोई बात नहीं यार, तेरा मन इतना ही कर रहा है तो जा। तो खर्चा नहीं था, ढाई सौ रुपये स्कॉलरशिप मिलती थी, उसमें काम चल जाता। मैंने कभी अपने घर से पैसे नहीं मंगाए, कभी नहीं मंगाए, वो ढाई सौ रुपये में चल जाता था, मतलब बड़ा अच्छे से, कोई ऐसा नहीं कि भीख मांग रहे हैं, ये कर रहे हैं, सब यार दोस्तों में सब चल जाता था ढाई सौ रुपये में, रहना खाना पीना सब।
तो 1977 में आप आ गए दिल्ली।
सतहत्तर में मैं आ गया वहाँ, है।
जी।
अब कहाँ से शुरू करूँ, अब मैं अब अटक रहा हूँ। अब आ गया मैं तो बस पढ़ाई चलने लगी। तो डायरेक्टर हमारे थे उस टाइम में अलका जी, लेकिन बड़ा अपहीवल वाला टाइम था वो।
उस समय डायरेक्टर कौन था? हाँ।
अलका जी साहब करीब करीब छोड़ चुके थे, लेकिन ऐसी ये एक आशंका हो रही थी कि क्या पता आ जाएं, बुलाने की तैयारी भी हो रही थी, लोग बाग जो उन प्यार करते थे उनको, पॉलिटिक्स कुछ इस तरह चली ना, अल्टीमेटली उन्होंने रिजाइन ही कर दिया। फिर आ गया कारंत जी, तो इसलिए एक साल तक हमारा कुछ नहीं चला वहाँ। उसमें फ़ायदा यही हुआ कि रंजीत कपूर तब नया नया निकला था, उसने बेगम का तकिया प्ले किया, उसने एनएसडी को आसमान पर पहुंचा दिया। तो उसमें हमने काम किया क्राउड में, तो क्राउड में भी बहुत सीन थे हमारे, तीस चौंतीस, बहुत ही मेजर काम था, मतलब उसमें भी गाना गाना, ये करना वो करना।
अच्छा। ओहो।
खैर वो साल इसी तरह से बीत गया। मतलब ये कहना चाहिए कि जो ठीक ठाक पढ़ाई शुरू हुई तो सेकंड ईयर से पढ़ाई शुरू
तो कहने का मतलब अलकाजी और कारंत साहब दोनों के साथ रहे आप।
बिल्कुल रहे नहीं तो वो आते ही वो आए नहीं थे।
उसमें फ़ायदा यही हुआ कि रंजीत कपूर तब नया नया निकला था, उसने बेगम का तकिया प्ले किया, उसने NSD को आसमान पर पहुंचा दिया। तो उसमें हमने काम किया क्राउड में।
अच्छा।
तो क्राउड में भी बहुत सीन थे हमारे, तीस चौंतीस, बहुत ही मेजर काम था मतलब उसमें भी, गाना गाना, ये करना वो करना।
ओहो।
खैर वो साल इसी तरह से बीत गया। मतलब ये कहना चाहिए कि जो ठीक ठाक पढ़ाई शुरू हुई तो सेकंड ईयर से पढ़ाई शुरू।
तो कहने का मतलब अलकाजी और कारंत साहब दोनों के साथ रहे आप।
बिल्कुल रहे नहीं तो वो आते ही, वो आए नहीं थे।
और आपके बैच में कौन लोग थे आपके साथ?
मेरे बैच में थे आलोकनाथ, नीना गुप्ता, अन्नू कपूर और संजीव दीक्षित, ये अपना अलोपी वर्मा, रवि केमू जो कुणाल खेमू का बाप, और इस तरह के बहुत सारे, नवतेज हुंडल और इस तरह के बहुत सारे लोग थे।
हम्म। और टीचर्स में?
टीचर्स बहुत कमाल के, पांचाल दादा थे, एक उड़ीसा के दादा थे, एक मेकअप वाले छोटे छोटे इंदू दादा थे।
हम्म।
उनको तो मैं प्रणाम करता हूँ। मैं जब भी कोई इंटरव्यू यहाँ पर तक बात पहुँचती है तो मैं उनको प्रणाम करता हूँ। उन्होंने जो सिखाया ना, उन गुरुओं ने, उन्होंने सबसे बेस्ट बात तो ये सिखाई कि उस्ताद तू जो ये काम कर रहा ना, ये इतना बड़ा काम है, इसके पीछे, इसके सामने ना नाम कुछ बेचता है, ना पैसा कुछ बेचता है, ना ओहदा कुछ बेचता है, ये अपने आप में उससे भी बड़ा काम है और उसको उसी तरह से करेगा तो ज़िंदगी में सार्थक होगा, सक्सेस पाएगा, नहीं तो कहीं ज़िंदगी में उलझ जाएगा।
ओके। जी जी।
और ये बात को मैंने गांठ बांध लिया और इसने मेरी बहुत मदद की जब मैंने कमर्शियल छोड़ी कि मुझे अपने मन में यही लगा कि ललित तिवारी यार, ये एक सीन आधा सीन, इसको एक्टिंग थोड़ी कहते हैं।
हम्म।
एक दिन में पूरी फिल्म का काम खत्म हो गया जिसमें एक सीन है, एक डायलॉग है, अब ये कोई एक्टिंग थोड़ी है। मैंने कहा व्हाट. जैसे ही मेरे को सीरियलों में काम मिलने लगा और आर्ट फिल्मों में काम मिलने लगा, मैंने ये लाइन छोड़ दी, आज तक नहीं की।
तो वैसे पहली फ़िल्म कौन सी थी यहाँ पे आप?
ओम दरबदर, उसकी कहानी बताऊंगा तो, तो मैं ही उछल जाता हूँ।
ओके।
वो तो कहानी बिल्कुल कहानी की तरह है।
जी जी।
वो ओम दरबदर मतलब यह है कि ओम दरबदर तो बाद में हुआ, उससे पहले तो उसने बना दिया मेरे को। मैं बस बम्बई में ही अपने दोस्तों के पास आता था, ये बात देखने आया था मैं कि देखा बम्बई में क्या होता है, कैसे रहा जाए, क्योंकि पैसा तो अपने पास है ही नहीं, तो बिल्कुल ही एकदम से बिल्कुल बिल्कुल खाली।
हम्म। तो उस फ़िल्म में चुनाव कैसे किया दादा स्वरूप ने?
अब सुनो तो सही वॉइस, अरे जादू जादू जादू, मतलब मैं तो कभी कम समझ समझ ही नहीं सकता, मैं समझ ही नहीं सकता।
जैसे वो फ़िल्म है वैसे ही पूरा। ओ,
वो पता नहीं कौन सी किसकी क्या इच्छा होगी, क्या चाहता होगा भगवान, क्या हुआ, उसके बाद यहाँ तक पहुँच गई ज़िंदगी।
अब मैं आ गया हूँ, एक महीने मैंने गर्मियों की छुट्टी एनएसडी रेपर्टरी से गुजार दी है यहाँ, उसके लिए आया मैं देखूं। अब मेरा आखिरी दिन है जाने का, सवेरे मेरे को दूसरे दिन की ट्रेन से जाना है। शाम को मैं उसका भी जिक्र करना चाहूँगा, अशोक शर्मा एक अच्छा दोस्त बन गया था, था तो बड़ा बीहड़ वो, लेकिन पता नहीं मेरे को कैसे प्यार करने लग गया था वो। हम दोनों पृथ्वी थिएटर में बैठे हुए थे शाम को, ऐसे ही कोई समझो पाँच साढ़े पाँच का टाइम होगा, ऐसे ही बैठे हुए थे, सिगरेट पी रहे थे, आराम से बैठ के गपशप मारे। मैंने कहा जा रहे हैं यार कल को, फिर आते हैं यार, फिर आएंगे यार। एकाएक पता नहीं उसको क्या स्ट्राइक किया, उन्होंने एक बात बता, तेरे पास जेब में कितने पैसे हैं? मैंने कहा ऐसे ही यार चालीस पचास रुपये पड़े। ठीक है यार चालीस पचास मेरे पास ही पड़े हैं, चल बांद्रा चलते। कट्टू बांद्रा, कट्टू कमल स्वरूप उसके घर बैठे हैं। ऐसे ही कुछ बात चलते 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 कुछ बातें होती नहीं, कुछ बातें होती रही है, एनएसडी से है, ललित तिवारी इसका नाम है, ये है, आया है कल को जा रहा है करके करके। तो कहने लगे यार तेरा वो जो फिल्म का हीरो है ना, उसमें ये कैसे बैठेगा, बता वो आदमी है जिसने अशोक शर्मा। मैंने चलेगा परसों को अजमेर। मैंने कहा क्यों, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्या प्रॉब्लम है? कट्टू अजमेर।
बस दो दिन के अंदर।
तीसरे दिन, तीसरे दिन जी उसके साथ ट्रेन में सेकंड क्लास थ्री टायर, वो भी कोई एसी फेसी नहीं कोई है, उसकी तरह जा रहे हैं आप। मैं तो ऐसा हो गया, तो क्या ललित तिवारी है, क्या हो रहा है, कहाँ तो तू बंबई से निकल के वहां जाने की तैयारी कर रहा था और कहाँ ये कह रहा ये हीरो, शूटिंग शुरू हो गई। अरे बाप रे बाप, मैंने कहा यार ये तो मैंने जिंदगी में कभी सोचा नहीं था, मैं तो आया था हीरो बन गया मैं। सोच लो आप जरा सा, मैं इसको क्या कहूँ जरा बताओ। अब इसको मैं अपनी मेहनत तो कुछ नहीं कह सकता, बिल्कुल कुछ नहीं कह सकता, बिल्कुल नहीं कह सकता एक रत्ती। अगर जो मेहनत है तो वो अशोक शर्मा की है ना, मैं उसके पास पहुंचता नहीं।
इसको संयोग है, अच्छा संयोग कह सकते हैं।
बस संयोग, संयोग भी नहीं कहूंगा, मैं कहूंगा कि कोई ऐसा कोई होता ना कि कोई चीज मंडरा रही है आपके ऊपर जो आपकी हेल्प करना चाह रही है, और उसी ने तो डुबाया। फिर फिर एक शेड्यूल किया बहुत बढ़िया, दूसरा शेड्यूल किया उससे भी बढ़िया, पूरा खराब एक महीने का शेड्यूल। अट्ठाईस साल बाद रिलीज हुई ओम दादा बादल, अट्ठाईस साल बाद, ये भी हिस्ट्री है, सोचो हो ही नहीं पाया उसे कुछ। फिर वो एक टाइम में आया जब ये शेड्यूल उसका बिल्कुल गड़बड़ा गया। अब उसको लगा ये आदमी कहाँ, क्योंकि उसने बहुत दुर्व्यवहार मेरे साथ बहुत किया था, उसको लग रहा था ये आएगा, इससे बात करूंगा तो ये पहले मारेगा मेरे को, क्योंकि मेरा बीहड़पना जानता था वो कमल सुन।
कौन बोलो।
तो कहने लगा ललित यार अब ऐसा है थोड़ा सा काम में से पूरा करना है, कुछ और तो ज़्यादा हो नहीं सकता, गर्मियों के दिन अजमेर जाना है। मैंने कहा यार देखो एक बात है, तुम्हें चाहे बुरा लगे कुछ लगे, मैं इस तरह का आदमी नहीं हूँ, मैं बहुत ऊंचे ख्याल वाला आदमी हूँ। मैंने कहा तुम जहाँ कहोगे जब कहोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई पैसे वैसे नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, चलो ना जब ले जाना है तो चले गए। वहाँ भी काम क्या होना था, कोई था ही नहीं, कोई जाने को तैयार ही नहीं था उसका, खाली कैमरामैन वो हो गया, मैं हो गया, वो, वो हो गई अपनी गोपी देसाई, वो भी नहीं आई अपनी।
अनीता कपूर, वो भी नहीं आई, मैं और बस वो। तो उन्होंने कुछ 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 शॉट निपटाए, वो उसके बाद फिल्म की शूटिंग खत्म। अब एडिटिंग हो रही है, एडिटिंग हो रही है, एडिटिंग हो रही है, ऐसे बस हो गया ऐसे करके। फिर बाद में उसमें भी हाथ जोड़ कहने लगे यार तू डबिंग कर देगा इसकी। यार मैं क्या तुम ऐसी बातें क्या कर रहे हो, तुम क्या मेरे को, तुम या तो तुम अपनी तरह समझ रहे हो क्योंकि तुम ऐसे कुड़ने वाले बेकार के बदतमीज से आदमी हो। मैंने कहा मैं इस तरह का आदमी हूँ, बड़ा खानदानी आदमी हूँ, मैं चीज़ों को जब पूरी नहीं होती तो फा-, फायदा क्या आदमी की पर्सनैलिटी का। काम जो करे आदमी तो पूरा होना चाहिए,
क्या बात है।
अदरवाइज आप फेल, चाहे आप कितने बड़े आदमी हो या कितने छोटे आदमी हो, कोई मतलब नहीं है, सबको सीखना चाहिए।
सही। हम्म।
हमारे वहाँ ये हिंदुस्तान में यही तो कमी है, कोई आदमी काम को क्रुसेड को हाथ में लेगा, आधे में छोड़ के चला जाएगा, गलत करके चला जाएगा, तभी तो हिंदुस्तान की ये हालत हो रही, अदरवाइज होती थोड़ी, नहीं तो काम तो सभी कर रहे हैं, भाई यही है, इसी में हो जाता है, इतने में ही हो जाता है।
जी।
बुराई तो सारी बड़ी भयंकर होती ना, मल्टीप्लाई।
उस फ़िल्म के बाद फिर क्या हुआ?
इसके बाद क्या हुआ मतलब, अब इसके बाद मैं धीरे धीरे मतलब यह है कि कमर्शियल फिल्मों में आके काम करने लग गया, क्योंकि उसके बाद तो मेरे को कुछ नहीं मिला, फिल्म तो बंद पड़ गई, खत्म हो गया उसका हिसाब किताब।
हम्म।
जो मेरे को जरा सा नज़रों से देखते भी थे तो उन्होंने भी नज़रों से दूर कर दिया मेरे को, लाइक विनोद चोपड़ा ये, बट सईद मिर्जा को मैं मानूंगा, वो मेरे को बहुत प्यार करता था।
हम्म हम्म।
हाँ, केतन, ये लोग, क्योंकि ये उसी ग्रुप थे ना, कमल के ग्रुप के, इन्होंने काम दिया मेरे को।
तो सईद के साथ कौन
फिर श्याम बाबू, अरे नसीम, उनके साथ नसीम की, और कमाल की बात देखो, वो भी साथ एक इतिहास है। अजीब सी बातें हुई हैं मेरी जिंदगी में। सबसे पहले मैं उसके दोनों रोल करने वाला था, बुड्ढे का भी और जवान का भी। अब वहां कंट्रोवर्सी क्या हुई मालूम है? आप सोचो जरा सा, जिनके साथ मैंने काम किया था कमर्शियल फिल्मों में, जो वहाँ बोर्ड में थे, उन्होंने कह दिया कि ललित तिवारी तो हीरो लायक है नहीं, इसको तो आप दो रोल नहीं दे सकते। सईद ने लड़ाई कर दीजिए वहाँ, उन्हें बताइए कोई है ललित तिवारी की तरह का एक्टर जो जवान भी लगे और बुढ़े का रोल भी कर सके। उन्हें अनुपम खेर को ले लो, उन्होंने कहा गंजा है वो। उन्हें नसीर को ले लो, उन्हें बुढ़ा हो गया है। ऐसे करके जो जो नाम लिया ओमपुरी ओमपुरी, उनकी ये है। अल्टीमेटली वो फिल्म एक साल के लिए रुक गई।
ओ
चेतन आनंद के पास तक गए वो, लेकिन उसका कहना यह था ललित तिवारी ये कुछ भी कर ले, यंग रोल तो तू ही करेगा।
हम्म। ओ
बताओ अब कौन कहता है यार, क्या है हम, हम कोई किसी के रिश्तेदार थोड़ी है, कुछ है थोड़ी। और भाई साहब अल्टीमेटली ये जिंदगी की सार्थकता भी होती है, कैफी आदमी को मिल गया वो रोल जो कहीं के एक्टर नहीं और डिसेबल्ड, वो चार खटिया में ले जाना पड़ता था उनको, तब बैठाना पड़ता था।
हाँ।
और मैंने उनका यंग रोल किया। जब उसका प्रीव्यू हुआ मालूम है, जावेद साहब और शबाना में दोनों खड़े होकर मेरे को अब्बा कहने लगे।
ओ
इससे बड़ी कोई बात हो सकती है, जो मेरे से बात भी नहीं करते थे।
जो मेरे से बात भी नहीं करते थे, मेरे को तीन कौड़ी का आदमी समझते थे।
हाँ।
वो तीन कौड़ी का आदमी समझते थे, वो शबाना आज़मी के साथ काम किया है मैंने। अब्बा कहने लगे, अब्बा, अरे मैंने क्या बात है।
शबाना के साथ तो आपने बहुत सारे काम
क्यों? अरे किया है ना मतलब।
हाँ।
अरे हरी भरी में तो मैं हीरो था ना, वो मेरी छोटी बहन बनी हुई थी।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ।
<laughs> नहीं खैर कोई बात नहीं, सब बहुत बढ़िया, वो तो बहुत बढ़िया लोग हैं, वो भी बहुत बढ़िया काम किया उन्होंने, बड़े इंटेलिजेंट लोग हैं, मतलब उनकी उस लेवल पर तो इज्जत करनी पड़ेगी, बाकी वो हमारी इज्जत करें नहीं करें यार, यहाँ पर बम्बई में कोई किसी की इज्जत नहीं करता।
हम्म हम्म। तो ये कमर्शियल फ़िल्में क्यों छोड़ी आपने?
इसलिए छोड़ी कि मैंने वही एक सीन आधा सीन, मैंने कहा ना कि एक दिन का काम पूरी फिल्म खत्म हो गई, पैसे कितने, डेढ़ हजार रुपये मिल गए, तीन हजार रुपये मिल गए, उसके लिए भी अरे आ जाना यार, मिल जाएँगे यार, कितने पैसे हैं।
तो ऐसी कौन सी कमर्शियल फ़िल्में होंगी जिनको हम गौर से देखें तो आपको पहचान पाएँगे?
दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे, शायद उसमें पहचान पाऊँ, क्योंकि उसमें बहुत जगह दिखाई देता हूँ, क्योंकि उस, उसी घर में शादी हो रही तो मैं हर जगह इन्वॉल्व हूँ। डायलॉग एक नहीं है, डायलॉग आखिरी में ही है कि वो भाग गए दोनों, बस हो गया, इतने ही एक, एक, एक लाइन का डायलॉग है, भाग गए। आ, उनके साथ मेरा चांदनी में आ, यश जी के साथ अच्छा रोल, चांदनी वो मेरे को बहुत प्यार करते थे और अल्टीमेटली छोड़ा मैंने इसी वजह से, मैंने कहा यार इतना प्यार करते हैं, रोल देते नहीं है, फिर मेरे को ये रोल छोटा, मैंने कहा अब मैं नहीं करूँगा।
अच्छा।
और उस प्रोड्यूसर की बात नहीं, अब ये बोलूँगा नहीं, नहीं, ये गलत बात है, बोल चुका हूँ मैं वैसे एक जगह, आप नहीं बोलूँगा, खाली कोई मतलब नहीं, वो जाने वाला चला गया, कोई मतलब नहीं होता।
तो कौन सी आखिरी फ़िल्म थी कमर्शियल?
लेकिन बाप सब उस दिन नहीं, वो फिर क्या बोला, है, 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 आप तो बड़े उस्ताद हो, ऐसा <laughs> फिल्म का नाम वो इतना बड़ा होता, फिल्म का नाम ही बता दूँगा सब कुछ हो जाएगा।
नहीं नहीं फ़िल्म का नाम तो बता सकते हैं क्या?
लेकिन मैंने उस दिन देखा यार, बाप रे बाप, अहंकार आदमी का कितना भयंकर होता है। उस आदमी ने मेरे हाथ जोड़ दिए, बाप कसम, कहने लगा तुम ये फिल्म कर लो, उसके बाद मत करना तुम। मैंने कहा यही तो क्रुसेड है मेरा, अब नहीं करूँगा, अभी से नहीं करूँगा।
अभी से नहीं करूँगा।
और विश्वास करोगे, उसके बाद मैंने बड़े अजीब से दिन गुजारे जो मेरे लिए बड़े मुफीद थे। क्यों? उन्होंने मेरे को ज़िंदगी के रंग दिखाए, मेरे को भिखमंगा नहीं किया कभी, पैसे से मायूस किया, भिखमंगा नहीं किया। कि मेरा एक तो फैमिली मेरी बहुत अच्छी है, बहुत बड़ी फैमिली है, पैसे की उस तरह से कमी नहीं है, लेकिन मेरे को कभी ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि मैं बड़ा सरल सीधा आदमी।
जी जी।
ट्रेनों में, अच्छा मेरी ज़िंदगी का एक और क्रुसेड है, आप ज़रा बताइए, किसी एक्टर का नाम ले लीजिए जो आज तक भी ट्रेन में जाता आता है और बस में बैठता है। किसी एक्टर का नाम लीजिए, छोटे से बड़ा, सीरियल से लेके किसी तक भी, नाम मेरे को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि मैं उनको, महात्मा गांधी ने भी एक बार कहा था कि एक टीचर को देख के बड़ी खुंदक आती थी उनकी कि मैं उनका नाम नहीं लूँगा, वो भी पॉपुलर हो जाएँगे। <laughs> तो मैं उनको पॉपुलर नहीं करना चाहता। तो वो घटिया आदमी है तो घटिया आदमी थे वो, वो तो ज़िंदगी से मायूस हो गए हैं ये लोग, कमरे के अंदर बैठे रहते हैं यार। कोई स्टार है जो बाजार में जाके गोलगप्पे खा सकता है, सब्जी खरीद सकता है, ऐसे ही आराम से चल सकता है, ट्रेन में जा सकता है। कौन नहीं चाहेगा? आदमी सामाजिक प्राणी है, कमरे के अंदर बैठने वाला प्राणी नहीं है। इससे अच्छा तो कत्ल कर लो, जेल के अंदर चले जाओ ना, फ्री में खाओ यार, गवर्नमेंट देखेगी, वो बन जा।
तो आर्ट फ़िल्मों की शुरुआत कहाँ से होती है?
आठ फिल्मों की शुरुआत मेरी अब एक तो पहली ओम बदर से ही हो गई। हाँ, फिर यार जब सब हुए, सब ये सब अलग अलग तरह की बातें करने लगे, हर इन लोगों के साथ काम में।
आर्ट फ़िल्मों की शुरुआत कहाँ से होती है?
आठ फिल्मों की शुरुआत मेरी अब एक तो पहली ओम बदर से ही हो गई। हाँ, फिर यार जब सब हुए, सब ये सब अलग अलग तरह की बातें करने लगे, हर इन लोगों के साथ काम मिला। सीरियलों में मेरे को बहुत ज़बरदस्त, तो उसमें सबसे बड़ा सीरियल था मेरा महाभारत।
कौन सा सीरियल
खैर उसको भी एक सेमी आर्ट कह सकते हो, कमर्शियल भी कह सकते हो, बट सेमी आर्ट, महाभारत जैसा महाकाव्य, डिस्कवरी ऑफ इंडिया।
हम्म।
सबसे पहले श्याम बाबू ने वो एपिसोडिक, अरे बहुत मैंने मैंने कितने, मैंने उस, मैंने उसमें बाबर का रोल किया है, मैंने उसमें अर्जुन का रोल किया है, मैंने आषाढ़ का एक दिन कालिदास के पीरियड में मैं कालिदास का विलोम का रोल किया है, मैंने उसमें मोहनजोदाड़ो के पीरियड में सुमेरियन बिजनेसमैन का रोल किया है, जिसमें पल्लवी जोशी मेरी हीरोइन हुआ करती थी।
उसमें तो एपिसोडिक मिला होगा। कितने सारे एपिसोड?
अच्छा, और, और मैंने अशोका पीरियड में मैंने एक जासूस का रोल किया है। तो मैंने ऐसे छः सात कैरेक्टर किए थे जो दो दो एपिसोड में भी चलते थे कभी।
और महाभारत में कौन सा किरदार?
महाभारत में, महाभारत में संजय, उसमें अर्जुन। महाभारत में सबसे ज्यादा किरदार मैंने किए हैं महाभारत के। अब नाम बताता हूं एक एक करके। संजय, अर्जुन, उसके बाद डॉक्टर साहब के उसमें विदुर, फिर संजय खान के उसमें धृतराष्ट्र, फिर मैंने जो अंधा युग प्ले किया था जो लेनिन पंथ में था, उसमें वृद्धियाचक फिक्टिशियस कैरेक्टर था वृद्धियाचक। फिर उसके बाद संजय खान ने एक दूसरा वो किया था जिसमें मैंने, उसमें मैंने कृपाचार्य का रोल किया था। फिर अल्टीमेटली मैंने भीष्म का रोल किया था डॉक्टर चंद्र प्रकाश के सीरियल में, भीष्म का, जो सरसैया में बैठे हुए, वो कमाल का था लोकसभा टीवी के लिए। नो नो, ये लोकसभा टीवी के लिए यार, शासन व्यवस्था पर जो बन रहे थे महाभारत।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। श्राद्ध श्राद्ध संगीता।
हाँ, उसमें आप दो एपिसोड देखिए, वो एपिसोड महाभारत में भी नहीं थे। एक मैं तो बच्चों के साथ बात कर रहा हूँ, उनको ज्ञान दे रहा है, और वो ऐसा हिलेरियस सीन था, मैं क्या बताऊँ। हाँ, और सरसैया पे, अरे वो तो क्या सीन लिया था मंदिरा जी ने ना। इस तरह से करते करते तो सीरियल सीरियल दरार, शतरंज, तारा, कुंती, राम मिलाई जोड़ी, क्या क्या नाम बताऊं, और ये रिश्ते, टेररिस्ट बनाऊं उसमें मैं, और, और ऐसे बहुत नाम याद आ जाएंगे।
सबसे अच्छी याद किस डायरेक्टर के साथ है आपके?
मेरी सबसे बढ़िया याद, वैसे सबसे बढ़िया जो मेरे को आदमी लगा ना, चाहे उसके बारे में लोग कुछ भी कहें, जो अप्लॉज और जो प्यार उसने मेरे को दिया, वो है संजय खान।
अच्छा।
वो एक्टरों का ऐसा मुरीद है ना, अगर आपने अच्छी एक्टिंग कर दी तो उसी वक्त तालियां बजवा देगा, आप जो कहोगे आपके लिए कर देगा, और आपको इतना अप्रिशिएट कर देगा कि आपको लगेगा कि आप इस फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े एक्टर हो, जबकि एक्टर तो एक्टर से बहुत चिढ़ता है।
ओहो।
ये काबिलियत मैं पता नहीं, ऐसा कभी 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 सोचता हूं तो मैं सोच ही नहीं पाता इस बात को, सोच ही नहीं पाता कि ऐसा कैसे हो सकता है, एक एक्टर एक दूसरे एक्टर को इतना अप्रिशिएट कैसे कर सकता है।
हम्म, हम्म,
नहीं तो दूसरा एक्टर तो बोलता ही नहीं है दूसरे एक्टर के बारे में, तो, तो मैं ही मैं करता रहता हूँ।
हम्म,
कहे वो तो मेरे बारे में ये कहें, ललित तिवारी तुम करते क्या हो, मेरी समझ में नहीं आता। और एक बार तो उन्होंने, हाँ ये 1857 क्रांति, जिसमें मैंने ये बाजीराव पेशवा का रोल किया है, उसमें क्या हुआ, उन्होंने कुछ एपिसोड दिखाए होंगे अपनी वाइफ को, कहे यार मेरी वाइफ तो तुम्हारी फैन हो गई है, मुझे खुंदक आने लग गई तुमसे, तुमसे चिढ़ने लग गया हूं मैं, तुम मुझे समझ में ही नहीं आया।
हम्म, हम्म,
और सावन जी एक दूसरे आदमी थे जो बड़े ईमानदार, बड़े सही आदमी, हाँ कोई अपना और नहीं।
अच्छा। सावन कुमार टाक। उनके साथ कौन सी?
प्राण साहब थे, प्राण साहब ने मेरे साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया, वो भी अच्छा प्यार करते थे मेरे को, तो वो भी बड़ा प्यार करते थे, वो लिबरल थे वो। जैसे क्या होता ना, कुछ लोग अपने अहंकार में उस तरह से जीते, उस तरह के नहीं थे।
प्राण साहब।
नहीं नहीं, प्राण साहब तो खैर बहुत ही बढ़िया हुआ, प्राण साहब तो यार रियल ओल्ड 80 साल के हो गए, तो वो तो बड़े बड़े, तिवारी क्या हो रहा है, चल बैठ, ऐसे करके बात करते थे मेरे से, बहुत मज़ा आता था उनके साथ। तो सावन जी के साथ भी बड़ा मज़ा आता था। एक बार उन्होंने अपने घर में मुशायरा रखा तो मेरे को भी बोला चल ललित, पूरी रात मैं उनके घर में ही रहा फिर, तो बड़ा प्यार करते थे मेरे को वो। इस तरह के बड़े अच्छे लोग मिले इनमें।
तो एनएसडी में और फिल्मों में आने के समय कोई आदर्श भी रहा आपका एक्टर के तौर पे, जिसके जैसे बनने की कोशिश कर रहे हो आप?
यार ऐसा कुछ खास कहा नहीं जा सकता। वैसे मैं फिल्म इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा अगर किसी आदमी को लाइक करता हूँ, कहते हैं एज ए आर्टिस्ट, तो वह है राज कपूर साहब। अल्टीमेट,
हम्म,
अल्टीमेट। अगर कोई कहेगा तुम क्या बनना चाहते हो, तो मैं कहूँगा मैं उन्हीं की तरह बनना चाहता हूँ। हाँ, नॉट लाइक क्या मुझे टाइप कर दिया है जी मैं आ गया, नहीं वो नहीं।
हम्म,
उनका जो आर्टिस्टिक ऑरा था, उनका जो उनका समझ थी, बाप रे बाप। मैं आज तक कहता हूँ, मैं अभी इस, इसके माध्यम से ऑस्कर वालों को चैलेंज कर, करना चाहता हूँ। ऑस्कर वालों को अगर तमीज़ है तो उन्होंने मेरा नाम जोकर को रेट्रोस्पेक्टिव लेवल पे, उस लेवल पे वो करके ऑस्कर देना चाहिए पोस्टुमसली। ऐसी फिल्म हॉलीवुड में भी नहीं बनी होगी। मैं चैलेंज करता हूँ, मैंने भी सैकड़ों फिल्में देखी हैं हॉलीवुड की, और सैकड़ों एक्टर देखे हुए मैंने।
हम्म।
ये तीन कौड़ी की फ़िल्म उन्होंने उसको दे दिया, वो एक फ़िल्म थी, आपने दे, देखी होगी वो फ़िल्म। क्या थी? आर्टिस्ट नाम था उसका। इतनी घटिया फ़िल्म थी, उसको ऑस्कर मिला था। जिसमें एक आर्टिस्ट का पतन दिखाया था उन्होंने। अब ऐसी वहाँ की रेस है कि वो आर्टिस्ट का पतन दिखाती है। आर्टिस्ट का कभी पतन हो सकता है? व्हाट इज़ आर्ट आप लोग बताइए मेरे को व्हाट इज़ आर्ट आर्ट का मतलब है सर्वे सर्वा। You know everything आपको भगवान ने पूरा सर्वांगीण बनाया हुआ, संपूर्ण। उसमें कहीं छेद नहीं है। यही तो प्रॉब्लम है हमारी रेस की। अच्छे है बुरा देखते हैं। आर्टिस्ट कैसे अपने जीवन को बर्बाद कर सकता है? आर्टिस्ट का जीवन तो बर्बाद होने के बाद भी ऊपर के लेवल तक जाता है ना? ऐसे।
अमर पक्षी की तरह।
बिल्कुल बिल्कुल जी। अरे हद हो गई। ये क्या बात कर दी? अब एक आदमी को कहोगे अच्छा आदमी बर्बाद हो गया। अरे यार ये क्या हो गया तुम्हें यार? तुमने ये तो नहीं कहा बुरा आदमी बर्बाद हो गया अच्छा आदमी बर्बाद हो गया। अरे ऐसा कभी नहीं होता। आप सोचते हैं।
तो आपके अपने काम में कौन से ऐसे टीवी शो हैं या फ़िल्म है जिसको आप अपनी उपलब्धि मानते हो?
मेरी उपलब्धि सब कुछ है क्योंकि मैं कर्मयोगी हूँ। मैंने कभी कोई घटिया काम भी घटिया तरीके से नहीं किया। और आज मैं मतलब चैलेंज के साथ कह सकता हूँ कि इस फ़िल्म इंडस्ट्री में शायद ही बिरला कोई कलाकार होगा जिसने इतने कैरेक्टर किए होंगे। जिसने इतने कैरेक्टर किए होंगे। मैं
नहीं याद है आपको, संख्या याद है कि कितनी?
अब तेईस तो मैंने मुस्लिम कैरेक्टर किए हैं। तेईस अलग अलग अजान देने वाला इमाम, बाबर, शाहजहां, अब और क्या बताऊँ मैं तुम्हें।
तो कितनी फ़िल्में की और कितने टीवी शो किए?
यार फ़िल्में तो बने कम, टीवी शोज़ भी, अब यही मैंने गिना दिए तुम्हें दस बारह नाम जो थे, और छोटे मोटे कुछ अब कभी कभी होता है ना, जिनको आप नाम भी भूल गए, जैसे प्रतिज्ञा था, उसके दस बारह एपिसोड कर लिए, किसी के इतने एपिसोड कर लिए, जो कि मैं आमतौर से कम करता हूँ, वो ऐसी ही आप यारी दोस्ती
हम्म। नहीं, कभी कुछ लिखने की, कुछ खुद निर्देशित करने की इच्छा नहीं हुई?
बिल्कुल, अरे मैंने, मैं एक मोमेंट आया जब सुधीर मिश्रा ने काम दिया था, उसने मेरे को कहा तो तू असिस्ट करेगा तो मैं तेरे को रोल दूँगा। और उसने भी ये वो मंजिल तो नहीं, अगर फ़िल्म आपने देखी होगी, उसमें मेरा किरदार सबसे बेस्ट था। मैं जो कहानी चलती है, उस पास्ट का मैं हीरो था।
तो उसमें असिस्ट किया आप?
मेरे सात आठ सीन थे उसमें, जिनमें मैं इन लोगों का हीरो था, जो बाद में बड़े होके बने मनोहर सिंह, बी एम शाह, कारण जी, ये बड़े हो, इनका बॉस था मैं उस यंग एज में।
हम्म हम्म। हम्म तो फिर वो क्यों छोड़ दिया आपने निर्देशन?
यही तो गड़बड़ी कर दी। मैं उस वक्त ये नहीं समझा कि ये फ़िल्म इंडस्ट्री में तो भाई भतीजावाद है, मेरे को कुछ नहीं मिलने वाला है।
है क्या भाई भतीजावाद?
अब दिखता नहीं है, मेरे को तो नहीं मिला, मेरे को क्यों नहीं मिला, मेरे को ये बात समझ में नहीं आती। मैंने ऐसा क्या गुनाह किया था फ़िल्म इंडस्ट्री वालों किसके पैसे मारे थे, किसको गाली दी थी, किसकी माँ बहन की थी? मैंने तो सबकी बहुत इज्जत की थी। जो बड़े वो लोग होते थे पाँव छूते थे। बी आर चोपड़ा साहब तो मेरे को बहुत प्यार करते थे। दो बार कसर के कसर कसर उनके उनसे पूछो, वो वो फेल है, मैं फेल नहीं हुआ।
क्या कहाँ कहाँ कसर रह गई?
हाँ, आप इसमें आप ये मत समझना कि आप ये समझो मेरे को फेल कर दो, नो नो नो, मैं तो आगे बढ़ता गया, तभी तो मेरे को मिला।
जी जी जी।
कमर्शियल फिल्मों में वो काम थोड़ी मिल सकता है मेरे को, जो काम मैंने इनमें किया। कहीं लंगड़े का रोल कर रहे हैं, कहीं भिखारी का रोल कर रहे हैं, कोई स्टार करके देखे भिखारी का रोल, मैं भी तो स्टार ही हूँ, मैंने भिखारी का रोल भी किया है। सरदार, पागल, ड्रग एडिक्ट और टेररिस्ट, अब मैं क्या क्या बताऊं यार, क्या क्या बताऊं।
हम्म।
मतलब मैंने कम से कम जितने रोल किए हैं ना, सब मेरे अलग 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 कैरेक्टर हैं।
सही बात।
मैं कैरेक्टर के हिसाब से बता सकता हूँ, रोल के हिसाब से नहीं बता सकता हूँ कि शतरंज में रोल किया, ये किया।
हम्म हम्म। हाँ समझ गया।
शतरंज में मैंने रोल किया, मैं एक बनाऊँ वो टाइकून टाइप का, वो मतलब जो गलत कामों में लगा हुआ है, इस तरह का सेठ है वो। एक फ़र्ज मैंने सीरियल किया निम्बस वालों का, उसमें मैं एक बनाऊँ बिल्कुल तीन कौड़ी का, वो क्या कहते हैं डॉन, छोटे शहर का, वो धीरे धीरे करके एमएलए बन जाता है, मर्डर करके घर में आता है तो औरत उसके हाथ धुलवाती है खून से। सोचिए आप ज़रा सा, पैसे पर तोला गया मेरे को। मेरे बचपन की फैंटेसी थी, उस दिन तो मैं इतना खुश हो गया जिस दिन ये शॉट लग रहा था।
अच्छा पे
तो हमारे बचपन में महा उसको तोलते थे ना, जवाहरलाल नेहरू साहब को, इनको इनको तोलते थे पैसे वैसे से, मेरे को भी तोला गया।
जी।
जब उसमें रखा गया था आज मैं तो इतना फैसिनेट हो गया, मैंने कहा यार बचपन की याद ताज़ा हो गई मेरी। अब सोचिए कहाँ मिलता है ऐसा। तो मेरी एक्टिंग के साथ ये रियल लाइफ भी चलती रहती है।
सही।
हाँ
तो जहाँ से हमने बात शुरू की थी वो फिर से मैं पूछना चाहता हूँ कि इस पूरे सफ़र का हासिल क्या?
हाँ, हासिल ये रहा कि जिन जो फिल्में मैंने की ना, उसमें मेरे को फिल्मों ने ये ज़िंदगी के लिए बहुत सिखाया। उनमें मैं कुछ फिल्मों के नाम लेना चाहूँगा आप लोगों के सामने, और आप ज़रूर देखना, और इस मकसद से देखना कि उससे मेरे को ज़िंदगी में क्या मिल सकता है। पहले से शुरू करूँगा। तीसरी कसम, गाइड, आनंद, बावर्ची और एक आध कोई हो सकती है। चार फिल्में मेरी ज़िंदगी की किताब है एक तरह से, और इसने, इन फिल्मों ने मेरी लाइफ को बहुत स्टिमुलेट किया, इंक्लूडिंग मेरा नाम जोकर। ये ये चार पांच फिल्मों ने, और भी कुछ एक आध हो सकती है, not like मैं कहूँगा कि मुगल आजम या देवदास, ना, उन्होंने मेरी लाइफ में कोई ऐसा असर नहीं किया। फिल्में बहुत कमाल की बनाई, बट इन्होंने मेरी लाइफ पे इतना ज़बरदस्त असर किया कि मैं कोशिश करने लगा कि यार ललित तिवारी ऐसा हो भी सकता है थोड़े थोड़ा, और इसको करने में कोई नुकसान नहीं है, कितना मज़ा है इसमें। वो बावर्ची कैसा साला मज़ा करके चला गया, उस साले को आखिरी में जाने में भी दुख नहीं हुआ, <laughs> उसको लगा कि अब फिर कोई और फंस जाएगा मेरे जाल में। तो it's like that. तो मैं बिल्कुल वैसा ही सोचता हूँ। हाँ, और मैं अच्छे काम का बड़ा मुरीद हूँ और मैं अच्छा ही काम करना चाहता हूँ। और आप दर्शक लोग जो हैं अपनी दुआएं दीजिए कि मेरे को अच्छा काम मिलता रहे, जो बड़ा मुश्किल है मिलना आजकल के ज़माने में। <laughs> भाई धन्यवाद, अब इससे ज़्यादा मैं कुछ बोल नहीं सकता। अच्छे सिनेमा देखिए जिससे जिससे आपको भी शायद कुछ मिल सके। बेकार का सिनेमा देखने का कोई फ़ायदा नहीं है, खाली पैसे की बर्बादी, टाइम की बर्बादी, कोई मतलब नहीं है। और मैं आपको सबसे आखिरी में एक बात बता दूं, अब मैं यहाँ पर अपना अहंकार आपके सामने छोड़ रहा हूँ, आखिरी अहंकार का गुब्बारा। शायद मेरे बराबर संतुष्ट दुनिया में संतुष्ट बहुत कम लोग होंगे, और जो होंगे भगवान करे उनको वैसा ही बना के रखे और बढ़ा दे। मुझे अब मटेरियलिस्टिकली कुछ नहीं चाहिए। अगर रोल में दम नहीं है, पैसे है तो वो भी नहीं चाहिए। रोल चाहिए, कैरेक्टर चाहिए। कोई मुझे रविन्द्रनाथ टैगोर बना दे, कोई मुझे कबीर बना दे, कोई क्राइस्ट बना दे, कोई बुद्धा बना दे, कोई विनोबा भावे बना दे, कोई महात्मा गांधी बना दे। इससे नीचे नहीं चाहिए, इससे नीचे सब घास कूड़ा है, माल का चक्कर है, बस हो गया। जिसके पाए वो दबा के रखे। अभी सीढ़ी लगने वाली है, मैं बनवा रहा हूँ एक सीढ़ी स्वर्ग के लिए, जहां पर पैसा ले जाया जा सकता है। भगवान करे वो ले जाए, मजा आ जाए, क्योंकि दुनिया में पैसे तो थोड़े कम हो जाएं। थैंक यू, धन्यवाद।
तो शुक्रिया ललित भाई। और आपके आपके जी जी आपके पास हाँ।
यार ये तो तुम मेरे को भी दे देना बाप कसम, नहीं ये चाहिए मेरे को, ये मेरे को दे देना। आज का इंटरव्यू यूनिक है, यूनिक, इतना बढ़िया तरीके से पूरे स्पैन को आप ही ले सकते हो ना, नहीं दूसरे की हिम्मत नहीं है।
जी जी जी। नहीं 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 बहुत शुक्रिया। और CineMahaul के दर्शकों के लिए बहुत ही गर्व की बात है।
और जो हमारे करने वाले हैं अश्विनी, उनको अलग से बहुत धन्यवाद कि इतना टाइम दिया, हाँ इसलिए मजा आ गया, उनको भी धन्यवाद।
हाँ। जी, अश्विनी सिंह को अलग से जी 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 जी।
हंस रहे हैं, अच्छा लग रहा है।
चलिए, नमस्कार दोस्तों।
<laughs> चलिए धन्यवाद।